मेरे पति का दोस्त अंधे थे, मगर पति का चहेता होने की वजह से मैं उनके सारे काम करती, कभी कपड़े बदलती, कभी पास बैठकर उनकी सारी बातें सुनती। वह भाभी भाभी करके मेरे और करीब हो जाते, लेकिन एक रात उनके कपड़े बदलने लगी तो मेरे होश उड़ गए। जब उस रात मेरे पति के दोस्त ने मैं शादी होकर अपने ससुराल आई तो रिश्तेदार औरतों ने मुझे कुछ सहन में बिठा दिया और मेरे सामने ही चारपाई पर मेरे पति के दोस्त बैठे टुकुर टुकुर मुझे ही देख रहे थे और मुस्कुरा भी रहे थे। उनकी नज़र मेरी उन पर पड़ी थी। मुझे ये बात बहुत बुरी लग रही थी कि वह लगातार मुझे ही देखे जा रहे थे। मेरे पति के दोस्त अभी भी जवान थे, लेकिन ऐसी हरकत मुझे बहुत ही अजीब लग रहा था। अलग अलग किस्म की औरतें मेरे पास आती रही और मुझे मिठाई खिलाती रही, लेकिन मेरे पति के दोस्त ना तो उठकर मेरे पास आए और ना ही मुझसे कोई बात की, बस सामने बैठकर एक तक मुझे देखे जा रहे थे। चार पाँच मिनट बाद मेरी उन पर नज़र पड़ी तो मैंने उन्हें खुद को देखते हुए पाया। मैंने दिल में ये सोचा कि बहुत ही बेशर्म आदमी है, बहुत बेटी जैसी होती है, उन्हें शर्म नहीं आती ये सब देखते हुए। सामने सब मुझे ही ताके जा रहे थे। अब मुझे मैंने माथे पर बल डाले उन्हें घूरने लगी थी, लेकिन अजीब पागल थे, बस मुझे ही देखे जा रहे थे और मुस्कुराए जा रहे थे। मुझे उनके यूं मुस्कुराने पर गुस्सा आने लगा था। बहरहाल रस्म ख़त्म हुई और मैं अपने कमरे में आ गई। मेरा मूड बहुत ख़राब हो चुका था। इस पर अमन मेरे कमरे में देर से आए तो मैं बिल्कुल उदास बैठी थी। वह मेरे पास आकर बैठे तो मैंने उन्हें गुस्से से देखा था। मुझे यूं उदास देखकर कहने लगे, क्या बात है रूपा? फिर वह समझे कि शायद वह काफ़ी देर से कमरे में आए हैं, मैं इसीलिए नाराज़ हूँ। कहने लगे कि मेरे दोस्त आज मेरा पीछा नहीं छोड़ रहे थे। तुम तो जानती हो ऐसे मौके पर दोस्त के मजाक आसमान पर होता है। बहरहाल फिर अमन की तारीफ़ सुनकर मेरा मूड खुश हो गया था। मैंने अपने पति के दोस्त की बात को अपने पति के सामने दोहराया नहीं था कि क्या सोचेंगे, आते ही मेरे दोस्त के बारे में ऐसी बातें शुरू कर दी। मेरे पति अमन एक ही थे और उनके दोस्त हैं और माँ और पापा नहीं थे और उस वक्त घर में मैं और मेरे पति और मेरे पति के दोस्त थे। सुबह जब मेरी आंखें खुली तो अमन कहने लगे कि आज का नाश्ता मैं बाजार से ही लाया हूँ, लेकिन देखो मेरे घर पर कोई औरत नहीं है, इसीलिए आज के मेहमान नवाजी तो मैंने निभा दी है, लेकिन कल से सब कुछ तुम्हें संभालना पड़ेगा। ये बात मैं पहले से ही जानती थी, इसीलिए मैंने कोई भी ऐतराज़ नहीं किया। जैसे ही मैं नाश्ता करने के लिए बाहर आई तो नाश्ते की टेबल पर मेरे पति के दोस्त बैठे थे। मैं उनके सामने बैठ गई। उसने मुझसे बात की, मुझे देखकर मुस्कुराने लगे।
जब मैंने टेबल के पास आए तो मेरे बजाय अपने दोस्त के पास बैठे और उनकी प्लेट में चने डाले और रोटी तोड़कर अपने हाथों से खिलाने लगे। यह देखकर मुझे अजीब बड़ी हैरत हुई थी और इससे ज़्यादा हैरत मुझे ये हुई कि अभी भी सामने बैठे वह मुझे ही देखे जा रहे थे। इसे तो अपने दोस्त के भी लिहाज न थी और गुस्सा मुझे अमन पर भी आने लगा कि वह तो इन्हें रोक सकते थे और फिर भी मुझे अजीब लग रहा था कि अमन इन्हें खुद को क्यों खाना खिला रहे हैं। वह एक साल के आदमी थोड़ी ना थे, क्या खुद नहीं खा सकते थे? मैंने कहा कि अमन, आपके दोस्त खुद से खा सकते हैं, आप अपना नाश्ता करें। मेरी बात सुनकर वह कहने लगे, रूपा मेरा दोस्त अंधा है, देख नहीं सकता। यह सुनना था कि मेरा निवाला हाथ में ही रह गया। मैं बड़ी हैरत से इन्हें देखने लगी। अच्छे खासे आदमी थे, इनकी आंख भी ग्रे कलर की थी, बेहद खूबसूरती थी। मुझे न जाने क्यों बड़ा ही दुख और अफसोस हुआ था कि इनकी आंखों में ये कमी थी कि वह देख नहीं सकते थे और कल से मैं ना जाने दिल में इतने बुरा भला कह चुकी थी। अमन के चेहरे पर उदासी थी। अमन कहने लगे कि मेरे दोस्त बचपन से ही अंधे हैं, देख नहीं सकता। उसका एक्सीडेंट हो गया था जिसमें उसकी आंखें चली गई। इनका बहुत इलाज करवाने की कोशिश की, लेकिन डॉक्टर कहते हैं कि ऑपरेशन से भी कोई फ़ायदा नहीं है। अमन कहने लगे, इसके सारे काम मैं खुद ही करता हूँ, लेकिन अब ये तुम्हारी जिम्मेदारी है, तुम इसके सारे काम किया करो। मैंने कहा ठीक है, लेकिन मुझे बेहद अफसोस हुआ यह सुनकर कि उनके दोस्त अंधे हैं। वह देखने में कितने स्वस्थ और हिष्ट-पुष्ट थे, क्या ही कोई और होता, काश ये देख सकते। मेरी बात पर उनके दोस्त की आंखों में आंसू झलकते हैं। कहने लगे कि मेरी बड़ी ख्वाहिश थी कि मैं तो तुम्हें देखूं, लेकिन देखो मेरी बदकिस्मती, मेरी एक ही भाभी है और मैं इसे भी नहीं देख सकता। कुछ देर पहले जो मेरे दिल में अपने पति के दोस्त के लिए नफरत के जज्बात थे, वह हमदर्दी में बदल चुके थे। लेकिन मेरे होश उस वक्त उड़े जब अमन ने अपनी ड्यूटी ज्वाइन की। जब वो अपने काम पर जाने लगे तो मुझसे कहने लगे कि उनके दोस्त का खाना भी तुम अपने हाथ से खिलाओगी और कपड़े भी तुम ही पहनाओगी। खाना खिलाने तक तो ठीक था, लेकिन कपड़े, यह सुनकर तो मेरा दिमाग थोड़ा सा चकरा गया था। मैंने कहा कि अमन ये गलत बात है, सही नहीं है, मैं कैसे इन्हें कपड़े बदलवा सकती हूँ। कहने लगे कि इन्हें अपने भाई की तरह समझो, इनकी सेवा करो। अब मैं किसके काम संभालूं या इन्हें संभालूं, बहरहाल तुम खुद मैनेज कर लेना। ये कहकर वह चले गए। मैं बेहद परेशान थी। अभी यह सोच रही थी कि क्या करूं क्या नहीं करूं, जब मुझे मेरे पति के दोस्त के कमरे से पुकारने की आवाज़ आई और वह भाभी भाभी कर रहे थे। मैं उनके कमरे में गई तो वह पैंट और बनियान पहने खड़े थे। कहने लगे कि भाभी यह शर्ट मुझे पकड़ा देना, जाने अमन ने कहाँ खर रख दी है।
मैं बेड पर हाथ मारकर देख चुका हूँ, लेकिन समझ नहीं आ रहा कि कहाँ है। उनकी शर्ट बेड के किनारे पर लटकी हुई थी। मैंने उनको पकड़ा दी। उन्होंने शर्ट पहन तो ली, लेकिन बटन आड़े टेढ़े बंद कर दिए थे। मजबूरन मुझे इसलिए आगे बढ़ना पड़ा। मैंने कहा कि आप छोड़ो, मैं आपके बटन बंद कर देती हूँ। मैंने उनकी शर्ट के बटन बंद कर दिए तो वह खुश हो गए। कहने लगे कि मेरे बाल भी बना दो। मैंने ड्रेसिंग से कंघा लिया और उनके बाल भी बना दिए। फिर कहने लगे कि मुझे अपना हाथ दो। मैंने कहा कि क्यों? कहने लगे कि दो तो। मैंने डरते डरते उनको अपना हाथ पकड़ाया था। मैं ये सोच रही थी कि वह क्यों मेरा हाथ पकड़ना चाहते हैं। उन्होंने मेरे हाथ को अपने दोनों हाथ में लिया था और कहने लगे कि तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। यह कहकर मेरा हाथ छोड़ दिया और कहने लगे, बहू बहू तुम तो देख तो नहीं सकता, लेकिन महसूस तो कर सकता हूँ, इसलिए तुम्हारा हाथ पकड़कर महसूस करना चाहता था कि भाभी कैसी होती है। मुझे तो अपनी पत्नी की मोहब्बत भी नसीब ना हुई। मेरी पत्नी का देहांत हो गया था और मेरे बचपन में ही, दो साल में ही माँ और पापा भी गुजर गए। जब मेरी आंखें चली गई तो अमन ने ही मुझे संभाला था, लेकिन उसके बाद सारी जिम्मेदारी तुम पर आ गई और शादी के बाद तुमने भी कुछ दिन अच्छे नहीं गुजारे कि मेरा बोझ तुम पर आ गया। वह बड़े उदास होकर ये सब कह रहे थे। मैंने कहा कि आप स्थिति पर भी बोझ नहीं है और मुझ पर तो बिल्कुल भी नहीं। मेरी बात पर वो मुस्कुराने लगे और कहने लगे, तुम बहुत अच्छी हो, मेरा इतना ख्याल रखती हो। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, मेरे पति के दोस्त की हरकतें कुछ अजीब सी होने लगी थी। वह मुझसे बहुत ज़्यादा खुले मिजाज के होने लगे थे। अब तो मुझे खुद पुकार कर कहते, मुझे शर्ट पहना दो, मुझसे बटन सही से बंद नहीं होते। कभी कहते कि तौलिया तौलिया मेरे बाल साफ कर दो। वह खुद कर सकते थे, लेकिन मुझे तो लगता था कि बस एक उनके दोस्त और एक पति, मुझे तो घर में कोई काम नहीं होगा। लेकिन मैं तो अपने पति के दोस्त की वजह से घन चक्कर सी बनकर रह गई थी। कभी किचन में बर्तन धोती रहती तो वो भाभी भाभी चिल्लाने लगते। मैं भागी दौड़ी उनके कमरे में जाती तो हंसने लगते। हाथ में मोबाइल पकड़े होते कहने लगते कि मेरे साथ बैठकर ये गाना तो सुनो ज़रा, कितना अच्छा है। वह देखते तो नहीं सकते थे, लेकिन सुन तो सकते थे, इसीलिए मोबाइल पर कहानी और गाने सुनना उनका शौक था। मैं कहती थी, आप सुन रहे हो तो खामोशी से सुनते रहो और मुझे ये बताइए कि मैं बर्तन धोऊं, खाना बनाऊं या फिर मैं आपके साथ बैठकर यहाँ गाने सुनूं और कहानियाँ सुनूं। मैंने बड़े प्यार से उनसे कहा था और एहसास भी दिलाया था कि मुझ पर बहुत ज़्यादा जिम्मेदारी है।
और वह मेरी बात सुनकर हंसने लगे, कहने लगे कि मेरे पास बैठो और मेरे साथ ये गाने सुनो, तुम्हारी तबीयत भी खुश हो जाएगी। काम का क्या है, काम तो होता रहेगा, काम को छोड़ो, काम भी कभी ख़त्म हुआ है। मैं उनके बराबर बैठ गई। मैंने कहा कि अच्छा चलिए यह बताइए, आपको भूख लगेगी तो क्या खाओगे? वह हंस के कहने लगे कि तुम्हारा सिर खाऊंगा। मैं उठकर खड़ी हो गई। मैंने कहा, खबरदार, अब जो आपने मुझे आवाज़ दी तो बस मुझे काम के वक्त ही बुलाया करिए। अमन मुझे छोले भटूरे के कहकर गए थे, आपको भी तो छोले भटूरे पसंद है ना? और आपको क्या पता कितना वक्त लग जाता है छोले भटूरे बनाने में, ऊपर से इतनी गर्मी है कि किचन में खड़ा भी नहीं होया जा रहा। ये कहकर मैं बाहर चली गई। तीन चार घंटे लग रहे थे मुझे किचन में काम करते हुए। मैंने छोले भटूरे बनाए, मैं बिल्कुल थक चुकी थी। बाहर आई तो घर गंदा पड़ा था, घर की सफाई की। फिर सोचा कि अपने पति के दोस्त का कमरा भी लगे हाथ साफ कर दूं। लेकिन जैसे ही मैं अपने पति के दोस्त के कमरे में दाखिल हुई, चीज़ों को टटोल टटोल कर अपना कमरा खुद साफ कर रहे थे। उनके हाथ में कपड़ा भी था जिससे वह फर्नीचर साफ कर रहे थे। यह देखकर मैं मुस्कुराने लगी। मैंने कहा कि आप ये क्या कर रहे हैं, मैं कर देती हूँ। मैंने उनके हाथ से कपड़ा छीना तो वह कहने लगे कि नहीं, तुम थक जाओगी, बहुत बुरा लग रहा है कि सारा काम अमन ने तुम्हारे सिर पर डाल दिया है। ऐसा करो कि मुझे बता दिया करो, छोटे मोटे काम मैं कर सकता हूँ, मैं कर लिया करूँगा। और वह बड़ी उदासी थे और फिक्रमंदी से कह रही थी। मैंने कहा कि कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, आप बैठे रहो। मैंने उनका हाथ और पकड़ कर बेड पर बिठा दिया और मोबाइल उनके हाथ में थमा दिया। मैंने कहा कि आप बस वीडियो सुना करें। मैं उनको एक वीडियो लगा दी जिसमें अच्छी कहानियाँ थी, लेकिन वो तो मोबाइल के साथ साथ मेरा हाथ पकड़ लिए और मुझे अपने पास बिठा लिया। कहने लगे कि यहाँ बैठो, तुम बहुत कर ली अपने काम, अब तुम कुछ नहीं करोगी। उन्होंने मेरा हाथ बड़ी मजबूती से पकड़ा था। मेरा हाथ छोड़ो, शाम हो गई है, हरकत है। मैंने कहा कि आप ये क्या हरकत कर रहे हैं, मेरा हाथ छोड़ो, शाम हो गई है और मुझे चाय भी बनानी है। आप और बताओ चाय के साथ क्या खाओगे, आपके लिए कुछ चिप्स दिला दूं, तल दूं? कहने लगे कि कुछ नहीं खाना मुझे, तुम अपने साथ किचन में ले चलो, बस मुझे बताओ कि चाय कैसे बनती है। मैंने कहा कि आप मेरी फ़िक्र छोड़ दें। ये कहकर मैंने अपना हाथ उनके हाथ से छुड़ाया और किचन में आ गई। उनके लिए चाय बनाई और चिप्स ले। फिर उनको चाय लगातार मेरी तारीफ़ कर रहे थे। फिर एक दिन वह हुआ कि मेरे होश उड़ गए। मुझे सुबह से ही बुखार था, लेकिन अमन को मेरी कोई परवाह न थी। बस मुझसे बुखार की दवा देकर चले गए थे। कहने लगे कि देखो तुम बीमार मत पड़ा करो, मेरा सारा घर पड़ा रह पड़ जाता है।
फटाफट से बुखार की गोली खा लेना और खाना घर पर ही बनाना। दोपहर को भी मुझे ऑफिस का खाना खाना पड़ता है और घर में आकर मैं बाजार का खाना तो बिल्कुल भी नहीं खा सकता। उनके सामने तो मैंने कहा कि चलो ठीक है, मैं कर लूँगी, लेकिन बुखार की दवा खाने के बावजूद मेरा बुखार कम नहीं हो रहा था। शायद मेरे गले में इन्फेक्शन हो गया था। गले में भी बहुत दर्द था और मेरे बुखार कम होने के बजाय बढ़ने लगा था। मैं अपने कमरे में बेसुध लेटी हुई थी जब कमरे पर दस्तक हुई और फिर दरवाज़ा खुला। मेरे पति के दोस्त मेरे सामने खड़े थे। मैंने बहुत मुश्किल से अपनी आंख खोलकर उन्हें देखा था। वह अपनी स्टिक की मदद से चलते हुए मेरे पास आए। रूपा, तुमको क्या हुआ? तुमने अभी तक मेरा नाश्ता नहीं बनाया। मुझे बहुत तेज़ भूख लगी है। मैंने कहा कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मुझे बुखार है। ये सुनकर वह परेशान हो गए। मैंने कहा कि मुझसे बिल्कुल बैठा नहीं जा रहा है, मैं कैसे नाश्ता बनाऊंगी? वह कहने लगे कि क्या तुमने भी नाश्ता नहीं किया है? मैंने कहा कि नहीं, मेरी हिम्मत नहीं है कि मैं उठकर नाश्ता बना सकूं। ऐसा करिए कि आप अमन को फ़ोन कर दो, उसे कह दें कि वह जल्दी से घर आ जाए, मुझसे कुछ भी नहीं हो रहा है। मेरी बात सुनकर वह कमरे से बाहर चले गए। कुछ ही देर बाद उनकी चीखने और चिल्लाने की आवाज़ आने लगी। वह सुनकर मैं एकदम से बेड से उठकर बैठी थी। अपनी बुखार को भूलकर भी जल्दी से कमरे से बाहर आई देखने की आवाज़ किसकी है। आवाज़ बाथरूम से आ रही थी और मैं बाथरूम में आई तो मेरे होश उड़ के रह गए थे। मेरे पति के दोस्त के माथे से खून निकल रहा था। मैं फटाफट से उनके माथे पर लगी चोट से आ रहे खून को बंद करने की कोशिश करने लगी, लेकिन उस वक्त तक उनके सिर से खून निकल चुका था। वह चिल्लाए जा रहे थे। मैंने कहा कि आप क्या करने लगे थे बाथरूम में? कहने लगे कि मैं हाथ मुंह धोकर तुम्हारे लिए नाश्ता बनाने वाला था। वह तड़पते जा रहे थे।
वह तड़पते जा रहे थे, कहने लगे कि मुझे क्या पता था कि मैं गिर जाऊंगा। मैंने जल्दी से अमन को फ़ोन किया कि आपके दोस्त तो यूं तड़प रहे थे कि जैसे उन्हें तकलीफ बर्दाश्त नहीं हो रही हो। उनके सिर और गर्दन से बहुत खून आ चुका था। वह तड़पते जा रहे थे और अमन को जब पता चला तो वो भी थोड़ी देर बाद घर आ गए थे। अपने दोस्त को ऐसी हालत में देख के कि उनके बहुत खून निकल चुका था और वो रोने लगे। अमन उन्हें डॉक्टर के पास लेकर गए। मैं घर पर ही थी और बेहद परेशान थी कि जब मुझे अमन का फ़ोन आया, मैंने फ़ौरन से फ़ोन उठाया कि उनके दोस्त कैसे हैं। वह कहने लगे कि इतना सिर से खून बह चुका है और इतना ज़ख्म हुआ है कि मैंने तुम्हें कहा भी था कि इनका ख्याल रखा करो। यह कहकर अमन रोने लगे, कहने लगे कि मुझे बहुत फिक्र रहती है इनकी, इनसे तकलीफ बर्दाश्त नहीं हो रही है। वह बहुरी तरह से चिल्ला रहे हैं। मैंने कहा कि मुझे बुखार था, मुझे क्या मालूम कि वह कब उठे और बाथरूम में चले गए। आंसू तो मेरे भी बह रहे थे, अमन कहने लगे कि मैं अस्पताल में हूँ, रहूँगा, तुम मेरा इंतज़ार मत करना। मैंने कहा, ठीक है। मुझे लगा कि सुबह तक मेरे पति के दोस्त को राहत मिल जाएगी और वह ठीक हो जाएंगे, फिर घर आ जाएंगे। मैं इनका बहुत ख्याल रखूंगी। लेकिन जो खबर मुझे सुबह सुनने को मिली, मेरे होश उड़कर रह गए। अमन ने कहा कि मेरे दोस्त हम लोगों के बीच में नहीं रहे। ये सुनना था कि मैं रोने लगी। मैंने कहा कि अमन नहीं, आप ये क्या कह रहे हैं? इनको ज़रा सी सिर पर चोट लगी थी, इससे कैसे कुछ हो सकता है? वह कैसे मर सकते हैं? मैं रोए जा रही थी। रो तो अमन भी रहे थे। कहने लगे कि चोट इनके दिमाग की नसों तक पहुंच चुकी थी। बहुत कोशिश की डॉक्टर ने, लेकिन उनसे तकलीफ सही नहीं जा रही थी। पूरी रात वो दर्द से तड़पते रहे। मेरा हाथ पकड़े हुए कहने लगे कि मैं मरना नहीं चाहता, मुझे बचा लो, मुझे अभी जीना है। अभी तो मेरी माँ जैसी भाभी मिली है मुझे, लेकिन वह जा चुके थे। यह सदमा हम दोनों पति पत्नी के लिए बहुत ही बड़ा था। मुझे अक्सर घर में मेरे पति के दोस्त की भाभी भाभी पुकारने की आवाज़ें आती थी। मैं भागकर जब उनके कमरे में जाती तो खाली कमरे को देखकर मैं फूट फूट कर रोने लगती। कभी मुझे लगता था कि वह हंस रहे हैं, कभी मुझे लगता कि वह हंस रहे हैं और कह रहे हैं कि रूपा छोड़ो सारे काम, मेरे पास आकर बैठो, मैं तुमको गाने सुनाता हूँ। मेरे पति को बहुत दुखी रहने लगे थे। उनको अपने दोस्त की यादें बहुत खलती थी। मैं कुछ महीने बाद पेट से हो गई थी। अमन मेरा बहुत ज़्यादा ख्याल रखने लगे थे, लेकिन ये पूरा वक्त भी मेरे अपने पति के दोस्त की यादों में रोते हुए ही गुजारा था। वह बहुत ही अच्छे इंसान थे और मुझे बहुत एहसास कराते थे। मैं खुद सोच रही थी कि काश मैं उठ जाती, नाश्ता बना लेती, पर जो किस्मत में होना होता है उन्हें कौन रोक सकता है। और फिर मेरा घर एक बेटा पैदा हुआ। तो दोस्तों, आपको कहानी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।